अरे ठकराल, इस नौजवान से तो मिले हो तुम। ये तुम्हारे मैदान का खिलाड़ी है, अरुण वर्मा।
अरुण वर्मा, हेलो। नाम तो सुना हुआ है, लगता है कि आपको कहीं देखा भी है।
जिस वकील को आपने डॉक्टर आशा माथुर का मुकदमा लड़ते देखा था वो मैं ही था।
ओह आई सी, काफी इंटरेस्टिंग केस था। दरअसल बात यह है कि इतने लोगों से मिलना जुलना रहता है कि सारे चेहरे याद रखना भी मुश्किल हो जाता है।
कोई बात नहीं, मुझे तो सब याद है ठकराल साहब।
हाँ भाई, ठकराल the great को कौन भूल सकता है।
क्या कम से कम मैं तो नहीं भूल सकता।
आपकी मोहब्बत है जो ऐसा कह रहे हैं। खन्ना साहब, आपने तो चाल चली ही नहीं।
क्या चाल चलाऊं ठकराल साहब, लगता है दूसरी बाजी भी आप ही जीत गए।
माफ कीजिए खन्ना साहब, ठकराल साहब की पोजीशन मजबूत जरूर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्हें हराया नहीं जा सकता।
ये बात है, लीजिए मैं हट जाता हूं, आप ही आ जाइए।
इजाजत है?
जरूर।
लीजिए, दो वकीलों के दिमाग टकरा रहे हैं, देखें इस खेल में कौन क्या चाल चलता है।
अरे नहीं गरेवाल साहब, ये खेल बराबर का नहीं। मिस्टर अरुण वर्मा तो अभी अभी आए हैं और बाजी तो पहले से ही मेरे कब्जे में है। इन बेचारों के पास चाल चलने की जगह ही कहां है।
ठकराल साहब, जब खिलाड़ी बहुत अच्छी पोजीशन में होता है तो उसे अपने आप पर इतना यकीन हो जाता है कि वो देख नहीं पाता कि कहीं किसी दूसरे कोने में उसने खाना खाली छोड़ दिया है, और वही वो मार खाता है।
भाई वाह, वेरी गुड, बहुत अच्छी चाल चली। मगर जो खिलाड़ी अच्छी पोजीशन में हो वो किसी एक खाने की हिफाजत तो किसी वक्त भी कर सकता है। अरुण वर्मा साहब।
जरूर कर सकता है, लेकिन उस खाने को बचाने के लिए उसे अपनी थोड़ी सी ताकत दूसरी तरफ लानी पड़ती है, और इसी वजह से वो थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है, और वह जब कमजोर हो जाता है तो उसे हराया जा सकता है। देखिए, इस वजीर को बचाने के लिए आपने अपना बादशाह खुला छोड़ दिया। ये चेक एंड मेट।
वाह वाह वाह, क्या बात।
ठकराल साहब, ये बाजी तो आप हार गए।
कोई बात नहीं, ये कोई आखिरी बाजी थोड़े ही है।
हाँ ये तो है।
ठकराल साहब, अब ज्यादा यकीन और लापरवाही से काम मत लीजिएगा। Good bye friends.
Bye. आजकल के नौजवानों को कमजोर ना समझो ठकराल।
इंटरेस्टिंग।
भैया को अपॉइंटमेंट्स याद रहेंगे तो सिर्फ अपने केसेस के, और डेट्स याद रहेंगे तो सिर्फ अपने कोर्ट के, बाकी सब कुछ भूल जाते हैं।
अरे भाई, कल ही तय हुआ था कि आज 5:30 बजे पृथ्वी थिएटर जाएंगे। अब वो कल की बात आज कैसे भूल सकता है?
जीजा जी, कल और आज के बीच में 24 घंटे होते हैं और आदमी चाहे तो एक बात को 24 बार भी भूल सकता है।
भाई 6 तो बज गए।
6 अभी बजे नहीं और मैं आ गया। Sorry doctor Mathur, sorry ladies, बस आप लोग बैठिए, मैं 2 मिनट में तैयार होकर आता हूं।
अरुण जरा सुनो।
जी,
ये तस्वीर किनकी है?
क्यों?
मैंने इन्हें कहीं देखा है।
आपने इन्हें देखा है? कहां देखा है?
मैं कहीं इनसे मिला हूं।
क्या कह रहे हैं आप?
हाँ हाँ, बिल्कुल यही शक्ल थी। हाँ आशा, पिछले साल जब डॉक्टर बनर्जी की जगह पे मैं थाना मेंटल असाइलम में था एक महीने के लिए, वहीं मैंने इन्हें देखा था। 15 साल से वहां है। कौन है, कहां से आई है, कुछ नहीं बताती। बार बार कुछ बेतुकी बेजोड़ सी बातें करती रहती हैं कि कोई मुकदमा चल रहा है। और
ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था डॉक्टर माथुर। और क्या कहती वो?
और बार बार दो बच्चों के नाम दोहराती रहती है, कोई पिंकी और अनु।
हाँ हाँ डॉक्टर साहब, वो मैं हूं अनु और ये पिंकी।
ओह गॉड।
डॉक्टर साहब, वो जो 15 बरस से उस पागल खाने में, वो हमारी माँ है, वो हमारी माँ है डॉक्टर साहब। मुझे उसका पता चाहिए, कहाँ है वो जगह? मैं अभी मिलना चाहता हूँ डॉक्टर साहब, अभी।
आप लोग यहीं बैठिए, वो बस आती ही होगी। लेकिन एक बात का ध्यान रहे, आप सब लोग उसे एक साथ नहीं बल्कि बारी बारी मिलेंगे।
समझ गए ना अरुण? ख्याल रखना कि उनकी याद और उनकी सोच 15 साल पहले जहां रुक गई थी आज भी वही। वो आज भी यही समझती हैं कि उनका पति जेल में है, कि मुकदमा चल रहा है, और उनके दो छोटे छोटे बच्चे पिंकी और अनु आज भी घर में अकेले हैं। इसलिए कोई ऐसी बात मत करना जिनसे उनको।
मैं समझ गया डॉक्टर साहब, आप इत्मीनान रखिए, हम देख लेंगे उन्हें, मिल लेंगे, लेकिन आने कहेंगे उन्हें।
आप ही मिलने आए हैं मुझसे?
जी हाँ।
गुप्ता जी ने भेजा है आपको?
जी, उन्होंने ही भेजा मुझको। उन्होंने कहा था कि मैं आपसे पूछ लूं कि आपको यहाँ कोई तकलीफ तो नहीं है, ये लोग आपका ख्याल रखते हैं?
हाँ हाँ, यहाँ सब लोग बहुत अच्छे हैं। मैं तो ठीक हूँ, लेकिन बच्चे घर में अकेले होंगे, यही परेशानी रहती है। कई बार सोचा कि घर चली जाऊं, लेकिन हमारे वो बड़े डॉक्टर साहब हैं ना, बहुत भले आदमी हैं, बहुत अच्छे आदमी हैं। वो कहते हैं कुछ दिन इधर ही रुक जाओ, कभी भी केस की तारीख पड़ सकती है। केस इसी शहर में आ गया है ना, तो मैंने सोचा चलो कुछ दिन यहीं रुक जाती हूँ। उफ, इस मुकदमे ने तो हमारे पूरे घर की जिंदगी। मगर मैं दो एक दिन में चली जाऊंगी। हमारे डॉक्टर साहब हमेशा कहते हैं बस दो एक दिन, दो एक दिन। क्या बताऊं वकील साहब, आधा दिन यहाँ मुकदमे में लगा रहता है और आधा दिन बच्चों के लिए कुड़ता रहता है। अरे अरे बेचारी, कौन है ये?
कोमल चुप हो जा।
क्या हो गया है तुम्हें? Hold yourself.
Geeta please इसे बाहर ले चलो।
चलो। हॉस्पिटल है ना, किसी को देखने आई होगी। आप गुप्ता जी के साथ वकील हैं?
जी जी हाँ।
<laughs> मैं तो पहले ही आपका काला कोट देखकर समझ गई थी कि आप वकील हैं। आप क्या समझते हैं? सच बताइए, ये छूट जाएंगे ना? आप इस तरह क्यों देख रहे हैं मेरी तरफ? क्या क्या आपको लगता है कि वो?
नहीं नहीं, कुछ नहीं होगा उन्हें, कुछ नहीं होगा आपके पति को। वो निर्दोष है और निर्दोष को कौन सजा दे सकता है?
<laughs> ओफो, मैं तो समझ रही थी कि आप कहेंगे कि वो। अच्छा, मैं चलूं, मैं चलूं?
मां, मां,
अरुण,
ये मेरी मां है गीता, मेरी मां। 15 बरस से इस पागलखाने में मेरी मां। 15 बरस तक मैं ये भी नहीं जानता था कि ये जिंदा है या मर गई। और आज उसे पाया तो इस हाल में। क्या कहूं, वो जिंदा है या मर गई।
हेलो,
मैं हिंदुस्तान के सबसे बड़े वकील ठकराल दी ग्रेट से बात करना चाहता हूं।
आप कौन बोल रहे हैं?
मैं कौन हूं उसकी फिक्र मत करो, ये बताओ वो कहां है।
जी वो साइन क्लब की मीटिंग में गए हैं।
Mister President, ladies and gentleman, यहां के कुछ कार्यकर्ताओं ने मुझे यह हुक्म दिया कि आज मैं वकील होने के नाते अपनी राय पेश करूं कि कानून में कैपिटल पनिशमेंट यानी कि सजाए मौत होनी चाहिए कि नहीं। कुछ जज्बाती लोग कहते हैं कि सजाए मौत खत्म हो जानी चाहिए, लेकिन जज्बात हमेशा सच्चाई से दूर होते हैं, ऐसा मेरा विश्वास रहा है। मैं हमेशा सजाए मौत का जबरदस्त तरफदार रहा हूं और इस बात को साबित करने के लिए मैं आपके सामने 75 सबूत पेश कर सकता हूं, क्योंकि मैंने अपनी वकालत के इस लंबे कैरियर में आज तक 75 लोगों को फांसी की सजा दिलवाई है। मैं आपसे
इस शहर के इज्जतदार लोगों, ठकराल साहब ने अपने बहुत से बड़े कारनामों को बहुत छोटा करके बताया है और यही है इनका बड़ापन। कौन कहता है कि ठकराल साहब ने सिर्फ 75 लोगों को फांसी दिलवाई है? गलत, बिल्कुल गलत। उनकी गिनती 75 से बहुत ज्यादा है, इसलिए कि हर एक आदमी के साथ कई लोग होते हैं फांसी के तख्ते पर। कोई अकेला नहीं होता फांसी के तख्ते पर। उसके साथ उस फंदे पर दम तोड़ता है उसकी बीवी का सुहाग, उसके बच्चों का भविष्य, उसके घर में बसने वाली एक एक खुशी, उसके आंगन में उतरने वाली एक एक किरण, सबको एक साथ फांसी हो जाती। ठकराल साहब ने 75 आदमियों को नहीं, 75 परिवारों को फांसी दिलवाई और यही है इनका बड़ापन, यही है। शहर के इज्जतदार लोगों, ठकराल साहब बहुत बड़े दिल के आदमी हैं। इन्होंने मुजरिम और निर्दोष को हमेशा एक आंख से देखा है, कभी किसी में फर्क नहीं किया। और जो गर्दन हाथ में आई उसे फांसी का फंदा पहनाए बिना वापस नहीं भेजा। और देख लीजिए, देख लीजिए, 75 लाशों पे खड़ा हुआ ये ठकराल कितना ऊंचा दिखाई दे रहा है, कितना ऊंचा दिखाई दे रहा है। चलो, मगर मेरी एक बात याद रखना ठकराल, एक बात, बेगुनाहों का खून पलटकर अपने कातिल के दामन पर आता है और वो खून तुमसे तुम्हारे जुल्मों का हिसाब लेगा ठकराल, और वो हिसाब मैं तुमसे लूंगा। चलो। मैं तुमसे लूंगा ठकराल। अब तुम्हें तुम्हारे गुनाहों से कोई नहीं बचा सकता, कोई नहीं।